हमारी जो स्कैम वाली वीडियो है उसको लगभग सात हज़ार बच्चों ने देखा है। अगर वे सात हज़ार बच्चे एटलीस्ट दस ट्वीट करें या करवाएं तो सत्तर हज़ार ट्वीट तो हम ही दे सकते हैं। पेपर लीक हुए हैं, अगर नहीं हुए तो कैसे एक लड़की ब्लूटूथ लेकर चली जाती है, कैसे नौ नौ लोग पकड़े जाते हैं, कैसे उनके पास मोबाइल फोन निकल कर आते हैं, इतना कैश निकल कर आता है। आप समझिए इस बात को। आपको इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करना है, लेकिन आप लोग ये क्वेश्चन उठाने लग जाते हो। आपको ये नहीं दिखता कि धांधलेबाजी हुई है, आपको ये दिखता है ये वीडियो पुरानी है। मेहनत करने वाले बच्चे हमेशा पीछे रह जाते हैं। बाजी कौन मार के ले जाता है? जिनके पास पैसा है। आप मुझे एक बात बताइए, क्या जीएस में हंड्रेड परसेंट स्कोर करना मुमकिन है? खुद सोचिए, अगर ऐसा मुमकिन है तो भाई क्यों एमटीएस के एग्जाम देते हो, क्यों आरपीएफ के एग्जाम दे रहे हो? जाइए यूपीएससी का एग्जाम दीजिए। यूपीएससी में है जीएस की वेटेज, तो हर जगह धांधलेबाजी चल रही है। अगर आपको साथ नहीं देना, आप लोगों को साथ नहीं देना, तो एटलीस्ट नेगेटिविटी तो मत फैलाइए।
हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel Policia academy पर। तो जैसा कि आप थंबनेल देखकर समझ गए होंगे, यह वीडियो हमारे दिल्ली पुलिस Constable scam वाली वीडियो का ही एक पार्ट है। आपने हमारी उस वीडियो को बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया है, काफ़ी शेयर किया है, आपके उसमें बहुत कमेंट्स आए हैं। मैंने आपके कमेंट्स को शॉर्टलिस्ट किया है और उनका रिप्लाई देने की कोशिश करूंगा। लेकिन उससे पहले 17 दिसंबर को सुबह 9 बजे से 11 बजे तक आपका महा ट्विटर अभियान है दिल्ली पुलिस कांस्टेबल की परीक्षाओं में होने वाली धांधली के ऊपर। तो जैसा कि आप सभी को पता है, हम अपना एक Twitter campaign चला रहे हैं। हमारी स्कैम वाली वीडियो पर लगभग 7000 व्यूज़ हो चुके हैं। अगर प्रत्येक बच्चा एटलीस्ट 10 ट्वीट करता या करवाता है तब भी हम 70,000 ट्वीट कर सकते हैं और हमारे इस मुद्दे को हम ट्रेंड पर ला सकते हैं। मेरी आपसे यही रिक्वेस्ट है, 17 दिसंबर को सुबह 9 बजे से सुबह 11 बजे तक 2 घंटे में आपको इतने ट्वीट्स करने हैं, इतने ट्वीट्स करने हैं कि आप ट्रेंडिंग पर आ जाएं। चलिए अब आपके कमेंट्स लेते हैं। यह कमेंट किया है टारगेट दिल्ली पुलिस ने। यह कहते हैं, घमंड तोड़ना है उन लोगों का जो बोलते हैं तुमसे ना हो पाएगा, साले खुद तो पैसे देकर बैठे हैं। बिल्कुल सही बात है, जिन लोगों ने पैसे दे रखे हैं उन्हें तो किसी बात की टेंशन है ही नहीं, उन्हें सिर्फ एक बात की टेंशन है कि कहीं Dp Exam postpone ना हो जाए। अगर एग्जाम कैंसिल हो गया तो उनके पैसे फंस जाएंगे। समझ रहे हैं? चलिए अगला कमेंट देखते हैं। अनु कहती हैं, ये बताइए कि एक ही फोन से बार बार रीट्वीट कर सकते हैं या फिर अलग अकाउंट से करना होगा? अनु जी देखिए, आपका जो TWITTER ACCOUNT है आपको उसको लॉगिन करना है। लॉगिन करके जो हमारा हैशटैग है SSC_Cancel_DelhiPolice_Exam, उसे ट्वीट करना है। आप उस ट्वीट को रीट्वीट भी कर सकती हैं और आप Policia academy के ट्विटर हैंडल पर भी जाकर उसको रीट्वीट कर सकती हैं। वहां भी हमने हैशटैग चला रखा है, सेम हैशटैग है, hashtag SSC_Cancel_DelhiPolice_Exam। चलिए अगला कमेंट देखते हैं। अमित कहते हैं, ये तो सिर्फ ट्रेलर ही होगा, ऐसा भी होगा जो हमें पता भी ना चला हो, बहुत हाई लेवल पर स्कैम चल रहा है। अमित का कहना बिल्कुल सही है। हमें जितनी वीडियो क्लिप्स मिली हैं, जितना हमें पता चला है, ये तो सिर्फ ट्रेलर है, पूरी की पूरी फिल्म चल रही है जो हमें पता ही नहीं है। आप लोगों को बस एक ही काम करना है, 17 दिसंबर को सुबह 9 बजे से सुबह 11 बजे तक हमारा जो Twitter campaign है उसे सक्सेसफुल बनाना है। अगर आपने इस Twitter campaign को सफल बनाया तो सरकार को आपकी बात सुननी ही पड़ेगी। चलिए अगला कमेंट देखते हैं।
करण कहते हैं अगर कैंसिल नहीं हुआ तो कट ऑफ 90 प्लस जाएगी, याद रखना जिस दिन कट ऑफ आए उस दिन देख लेना। करण ने बिल्कुल सही कहा, कट ऑफ 90 प्लस नहीं, कट ऑफ 100 भी जा सकती है आपकी। आप खुद देखिए आरपीएफ का जो एग्जाम हुआ था, आरपीएफ के एग्जाम में क्या हुआ था? आरपीएफ के एग्जाम की कट ऑफ 120 आउट ऑफ 120 गई थी। कैसे चली गई भाई इतनी कट ऑफ? जिस एग्जाम में जीएस जैसा पोर्शन आता है, आप मुझे एक बात बताइए, क्या जीएस में 100% स्कोर करना मुमकिन है? खुद सोचिए, अगर ऐसा मुमकिन है तो भाई क्यों एमटीएस के एग्जाम देते हो, क्यों आरपीएफ के एग्जाम दे रहे हो? जाइए यूपीएससी का एग्जाम दीजिए, यूपीएससी में है जीएस की वेटेज। तो हर जगह धांधलेबाजी चल रही है। दिल्ली पुलिस कांस्टेबल का पेपर जो है उसे कैंसिल करवाना है, मतलब करवाना है। आपको हमारे Twitter campaign को सक्सेसफुल बनाना है। चलिए नेक्स्ट कमेंट देखते हैं। राज कहते हैं 4-5 लोगों को तो मैं जानता हूं जिन्होंने दिल्ली पुलिस के पेपर में रुपए दिए हैं। देखिए ऐसे न जाने कितने कमेंट्स हमारे पास आए हैं जिसमें बच्चे कह रहे हैं कि मैं भी जानता हूं, मुझे पता है स्कैम हुआ है, मैं इन लोगों को जानता हूं। अब आप खुद बताइए, क्या ये सबूत नहीं है? मैं राज से एक ही बात कहना चाहता हूं, राज अगर आपके पास कुछ सबूत है तो आप उसे हमारी Policia academy at the rate Gmail dot com पर मेल करिए। चलिए अगला कमेंट देखते हैं। अभी कहते हैं सही कहा आपने, आरपीएफ में भी बहुत सारे एग्जाम लीक हुए थे। जिस रूम में मैं रहता था वहां के स्टूडेंट के पास पहले से ही सॉल्व पेपर आ गए थे। मेहनत करने वाले हमेशा रह जाते हैं। अभी ने बिल्कुल सही कहा, मेहनत करने वाले बच्चे हमेशा पीछे रह जाते हैं। बाजी कौन मार के ले जाता है? जिनके पास पैसा है। क्या आप इस चीज को आगे चलने देंगे? क्या आप चाहते हैं कि आने वाला Ntpc का एग्जाम, आने वाला दिल्ली पुलिस का हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल का एग्जाम, उसमें भी ऐसे ही चल रहा हो? उसमें लगभग 500 के करीब वैकेंसी है। क्या आपको लगता है उस एग्जाम में धांधलेबाजी नहीं चलेगी? अगर आपने दिल्ली पुलिस कांस्टेबल के एग्जाम में इसको यहां नहीं रोका, इस चीज को यहां नहीं रोका, तो ये चीज आगे भी चल रही होगी, इन लोगों के हौसले और बढ़ जाएंगे। आपको हमारे Twitter campaign को सफल बनाना है, आपको ये आवाज ऊपर तक पहुंचानी है। चलिए अगला कमेंट देखते हैं। लोकेश हिंदू कहते हैं आप दिल्ली पुलिस की बात कर रहे हो, एसएससी जीडी, एमटीएस, आरपीएफ सभी पेपर लीक हुए थे। हरियाणा में जीडी की कट ऑफ 83 आउट ऑफ 100, एमटीएस की कट ऑफ 99 आउट ऑफ 100 और आरपीएफ की कट ऑफ 120 आउट ऑफ 120 गई थी। आप मुझे एक बात बताइए, जिन एग्जाम्स में जीएस आती है क्या वहां 100% स्कोर कर पाना मुमकिन है? सोचिए इस बात को। आरपीएफ की कट ऑफ 120 आउट ऑफ 120 गई थी, तो क्या यह मुमकिन नहीं है आपकी दिल्ली पुलिस कांस्टेबल की कट ऑफ भी 100 आउट ऑफ 100 जाएगी?
आपको ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करना है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग हमारे साथ जुड़ें। अविनाश कहते हैं अरे ये भी देख लो न्यूज़ कब की है। आप एक बात बताइए, जो हमारी स्कैम वाली वीडियो आई थी उसमें दो क्लिप डाली गई हैं। एक क्लिप आपकी दिल्ली पुलिस कांस्टेबल से रिलेटेड है और जो दूसरी क्लिप है वो आपको ये बताने के लिए डाली गई थी कि देख इस तरह से ऑनलाइन एग्जाम्स में धांधलेबाजी होती है, किस तरह से बिना बायोमेट्रिक कराए हुए किस तरह से ऐसे ही जाते हैं, कंप्यूटर अपने आप चल रहा होता है, चीज़ें अपने आप हो रही होती हैं, किस तरह से ये धांधलेबाजी होती है। आपको वो दिखाने के लिए, आपको वो चीज़ समझाने के लिए वो क्लिप उसमें डाली गई थी। उसमें बिल्कुल भी मेंशन नहीं किया कि वो दूसरी वाली क्लिप है वो दिल्ली पुलिस कांस्टेबल से रिलेटेड है। लेकिन आप लोग ये क्वेश्चन उठाने लग जाते हो, आपको ये नहीं दिखता कि धांधलेबाजी हुई है, आपको ये दिखता है ये वीडियो पुरानी है। अगर आपको साथ नहीं देना, आप लोगों को साथ नहीं देना, तो एटलीस्ट नेगेटिविटी तो मत फैलाइए। चलिए अगला कमेंट देखते हैं। अरुण जी कहते हैं कैंसिल नहीं किया तो हम सभी मिलकर 21 दिसंबर को हेडक्वार्टर पर प्रोटेस्ट पर बैठेंगे। अरुण जी एक बात बताइए, क्या आपको लगता है प्रोटेस्ट करने से हमारा सॉल्यूशन निकलेगा? आप पहले ये Twitter campaign को तो सफल बनाइए, प्रोटेस्ट तो हम बाद में भी कर सकते हैं। आपको इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करना है ताकि हमारा Twitter campaign ही सफल हो जाए। समझ रहे हैं आप इस बात को? प्रोटेस्ट तो हमारे फार्मर्स भी कर रहे हैं, क्या सॉल्यूशन निकल रहा है आप ये बताइए? क्या उनकी बातें सुनी जा रही हैं? नहीं सुनी जा रही। आपको इस मुद्दे को उठाना पड़ेगा, हम सभी को इस मुद्दे को उठाना पड़ेगा और इसमें आवाज उठानी पड़ेगी। बहुत हो गया। अगला कमेंट देखते हैं। मोटोरोला जी कहते हैं आप सभी से अनुरोध है बच्चों को इस मुहिम में ज्यादा से ज्यादा जोड़ने की कोशिश करें और ज्यादा से ज्यादा इस टॉपिक पर वीडियो बनाएं। बिल्कुल सही कहा इन्होंने। आप लोगों को इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करना है। आप इन वीडियोस को जितने ज्यादा लोगों तक पहुंचाओगे उतने ज्यादा लोग आकर हमारे साथ जुड़ेंगे। मैं इस बात का दावा करता हूं एक टाइम ऐसा आएगा बड़े-बड़े टीचर्स भी आपके साथ जुड़ रहे होंगे इस मुहिम में। शुरुआत हम कर रहे हैं, साथ सारे देंगे। बस आपको इस वीडियो को शेयर करना है। आने वाले टाइम पर आप जो समस्याएं हमें बताएंगे हम उस पर वीडियो लेकर आएंगे। आप इस चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन जरूर दबाइए ताकि वीडियो बनते ही सबसे पहले आपके पास आए। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। दीपक सिंह का कहना है जो आप बोल रहे हो एग्जाम कैंसिल करो, बात सुनो मेरी, कैंसिल तो होने से रहा, ज्यादा से ज्यादा सीबीआई इंक्वायरी बैठेगी और वैकेंसी पर स्टे लग जाएगा। दीपक जी आप एक बात बताइए, अगर आपको पता है पेपर में स्कैम हुआ है, धांधलेबाजी हुई है, तो क्या आप चुपचाप बैठ जाएंगे? क्या आप ये सोचेंगे कि भर्ती रद्द हो जाएगी इसलिए मैं आवाज ना उठाऊं? ये तो सरासर गलत है। फिर तो आपका सिलेक्शन ही वो लोग ले जाएंगे जिन्होंने पैसे दे रखे हैं।
आप मेरी ये बात समझिए, भर्ती रद्द नहीं होती। आपको इस एग्जाम को कैंसिल करवाना है। और क्यों करवाना है? क्योंकि इसमें स्कैम हुआ है, पेपर लीक हुए हैं। अगर नहीं हुए तो कैसे एक लड़की ब्लूटूथ लेकर चली जाती है, कैसे नौ नौ लोग पकड़े जाते हैं, कैसे उनके पास मोबाइल फोन निकल कर आते हैं, इतना कैश निकल कर आता है। आप समझिए इस बात को। आपको इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करना है। होम मिनिस्ट्री तक ये वीडियो जानी चाहिए, दिल्ली पुलिस तक ये वीडियो जानी चाहिए। क्या सबूत नहीं आए हैं हमारे पास? ये बताइए, ये बच्चे झूठ बोल रहे हैं। आपको समझना है इस बात को। मोनिका जी कहती हैं रेलवे वाले बच्चों में ताकत है, उन्होंने एग्जाम डेट निकलवा ली, इतनी ताकत दिल्ली पुलिस वाले भी दिखाएं। मोनिका बिल्कुल सही कह रही हैं। अगर आप दिल्ली पुलिस वाले बच्चों में ताकत है तो आप Twitter campaign को सक्सेसफुल बनाइए। अगर आप नहीं कर सकते तो मैं इस बात का दावा दे रहा हूं, आने वाली दिल्ली पुलिस की परीक्षा जो कि हेड कांस्टेबल की होगी उसमें भी धांधलेबाजी चल रही होगी, जिसमें केवल 500 के करीब वैकेंसी है। ध्यान रखना मेरी इस बात को। अगला कमेंट देखते हैं। नवीन कुमार कहते हैं हम आपके साथ हैं, अगर दिल्ली मुखर्जी नगर के अध्यापकों को संपर्क करें तो ट्विटर ट्रेंडिंग में भी प्रॉफिट मिलेगा, हम निश्चय ही सफल होंगे। नवीन जी, हमारी पूरी कोशिश है इन टीचर्स को अपने साथ लेने की, लेकिन क्या हम तब तक अपने कैंपेन को सफल नहीं बना सकते? हमारी जो स्कैम वाली वीडियो है उसको लगभग 7000 बच्चों ने देखा है। अगर वह 7000 बच्चे एटलीस्ट 10 ट्वीट करें या करवाएं तो 70,000 ट्वीट तो हम ही दे सकते हैं। और 70,000 ट्वीट का मतलब है आप ट्रेंडिंग में चल रहे होंगे कल। इस बात को समझिए। अगर आप लोगों ने 70-80 हजार ट्वीट करवा दिए तो आप लोग ट्रेंडिंग में आ जाओगे। इस मुद्दे को लोग देख रहे होंगे कि हाँ दिल्ली पुलिस में स्कैम चल रहा है, कुछ ना कुछ तो कार्रवाई बैठेगी। चलिए अगला कमेंट देखते हैं। अभिमन्यु भाटी कहते हैं नौकरी के पीछे खुद को बर्बाद कर लिया है। अभिमन्यु बिल्कुल सही कह रहे हैं। हजारों लाखों बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने सरकारी नौकरी के पीछे खुद को बर्बाद करके रख दिया है। होता क्या है, वो हर साल पेपर भरते हैं, हर साल फॉर्म फिल करते हैं, लेकिन नौकरी कौन लेकर जाता है? जिन्होंने पैसे दे रखे हैं। अधिकतर यही होता है। आपको इस चीज पर आवाज उठानी है। मैं YouTube पर सभी टीचर्स से रिक्वेस्ट करूंगा, आइए हमारे साथ जुड़िए, बच्चों की आवाज को उठाइए। आप पढ़ाते हैं YouTube पर, आपका ये फर्ज बनता है कि कम से कम बच्चों की हक के लिए तो लड़ें, उनकी आवाज को तो उठाएं। वाई के यादव कहते हैं SSC Delhi police SI tier 1 वाला एग्जाम भी कैंसिल होना चाहिए, उसमें भी बहुत धांधली हुई है। हम दिल्ली पुलिस Constable scam की बात कर रहे हैं, कई बच्चे आ रहे हैं कि सर आरपीएफ वाले एग्जाम में धांधली हुई थी, दिल्ली पुलिस एसआई वाले में धांधली हुई है, सभी को पता है, लेकिन क्या हुआ उस समय? आवाज नहीं उठाई गई। आरपीएफ का एग्जाम हुआ, धांधलेबाजी हुई, आवाज नहीं उठाई गई। कट ऑफ कितनी गई? 120 आउट ऑफ 120। आप खुद सोचिए, यही आज हो रहा है। अगर आप आवाज नहीं उठाएंगे, आप अपने हक के लिए नहीं लड़ेंगे, कल भी ऐसा होगा। मैं आपसे पूछता हूं, क्या आपने Ntpc का फॉर्म नहीं भरा?
क्या आप Chsl का फॉर्म नहीं भर रहे हो? क्या उसमें धांधलेबाजी नहीं होगी? अगर आपने अभी आवाज नहीं उठाई वहां भी यही चल रहा होगा। या तो आप अपनी तैयारी छोड़ दीजिए, और अगर नहीं तो आप अपने हक के लिए लड़िए। अगर आपके मन में भी ऐसी कोई बात है, अगर आपको भी लगता है कि आपकी आवाज़ उठानी चाहिए, तो आप कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताइए। मैं आपकी राय जानना चाहता हूं। आप बताइए, दिल्ली पुलिस कांस्टेबल के एग्जाम में स्कैम हुआ या नहीं हुआ? धांधलेबाजी हुई या नहीं हुई? ये बच्चे झूठ बोल रहे हैं, ये इतने कमेंट्स कर रहे हैं, क्या ये झूठ बोल रहे हैं? आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए कि क्या दिल्ली पुलिस के पेपर में स्कैम हुआ या नहीं हुआ। 17 दिसंबर को सुबह 9 बजे से 12 बजे तक Twitter campaign है, हम उसकी अपडेट्स आपको देते रहेंगे। दिल्ली पुलिस कांस्टेबल एग्जाम से रिलेटेड सारी अपडेट्स हम आपको देते रहेंगे। आप इस चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा, आपके पास सबसे पहले नोटिफिकेशन आएगा। अगर आपके मन में भी कोई बात है, आपके भी पास कोई सवाल है, तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। हम आपके हर एक कमेंट को पढ़ते हैं। अगर आपका कोई रेलिवेंट कमेंट होगा हम उस पर वीडियो लेकर ज़रूर आएंगे। आप हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.